हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, अगर आपके सैमसंग मोबाइल में भी फ्री फायर का expansion pack बार बार डिलीट हो जा रहा होगा तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। और इस वीडियो को मैं फिर से इसीलिए बना रहा हूं क्योंकि सैमसंग में अपडेट के बाद जो ऑटो डिलीट अननेसेसरी डाटा का सेटिंग रहता है वो चेंज हो चुका है, कुछ अलग जगह पे आने लगा है। इसी कारण से फिर से वीडियो बना रहा हूँ। तो बस दो तीन मिनट में आपका पूरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। बस इसी वीडियो को आपको एक बार पूरा अच्छे से देख लेना है और इसमें अलग अलग मॉडल का मैं स्क्रीनशॉट लेकर के आप सभी को एक्सप्लेन कर दूंगा। और गाइस, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैं आप सभी को पहले ही बता चुका हूं कि स्क्रीनशॉट्स के जरिए आप सभी को समझाऊंगा, लेकिन इससे हंड्रेड परसेंट आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो अभी जो आप वीडियो देख पा रहे हैं ये पहले बनाया हुआ वीडियो है, इसमें सैमसंग का स्क्रीनशॉट ही है और इसमें आप देख पा रहे होंगे नोटिफिकेशन आया हुआ है अननेसेसरी डाटा डिलीटेड, जिसमें छह सौ एम बी क्लियर किया गया है और इसी में हम लोग का expansion pack delete हुआ है। तो ऐसा नोटिफिकेशन अगर आपको भी देखने के लिए मिलता है तो फिर आप उस नोटिफिकेशन पे क्लिक करके भी उस सेटिंग पे जा सकते हैं जो मैं आगे बताने वाला हूं। और अगर आपके में ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो आपको सबसे पहले अपने सैमसंग मोबाइल की सेटिंग पे चले जाना है। सेटिंग पे जब चले जाएंगे उसके बाद सेटिंग के अंदर आपको डिवाइस केयर का एक ऑप्शन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपके मोबाइल में डिवाइस केयर का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो ये और भी कई नामों से आता है, मैं आपको और भी इमेजेस दिखाता हूँ। अगर आपके में डिवाइस केयर नहीं है तो आप डिवाइस मेंटेनेंस भी देख सकते हैं। डिवाइस मेंटेनेंस नाम से भी आता है, सेम ही फंक्शन है दोनों का। और डिवाइस मेंटेनेंस भी अगर आपके में नहीं मिलता है तो अपडेट के बाद कुछ मोबाइल में बैटरी एंड डिवाइस केयर नाम से भी ये आता है। सब सेम ही है, आपको इसी में जाना है, ठीक है। Device care, battery and device care, जो भी ऑप्शन आपको मिले इन्हीं में आपको जाना है। और अगर आपके सेटिंग में ऐसा कोई भी ऑप्शन नहीं मिल रहा है आपको तो सैमसंग की मोबाइल में सेटिंग के अंदर एक सर्च का भी ऑप्शन रहता है। तो आप सर्च के ऑप्शन में device care, device maintenance, battery and device care ऐसा सर्च भी कर सकते हैं, तब आपको ऑप्शन मिल जाएगा। और जैसे ही आपको मिलता है आपको सीधे उस ऑप्शन के अंदर जाना है। डिवाइस केयर के अंदर आने के बाद नीचे में आपको एक स्टोरेज का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपका ये ऑप्शन भी हो सकता है। तो इसके अंदर आपको जाना है और इसके अंदर आपको ऑटो डिलीट अननेसेसरी डाटा ढूंढना है, वो मिल जाएगा तो उसको आपको ऑफ कर देना है। अगर स्टोरेज के अंदर आपको ऑटो डिलीट अननेसेसरी डाटा नहीं मिल रहा है तो आपको राइट हैंड साइड में स्टोरेज में ही, मतलब डिवाइस केयर के अंदर आएंगे जैसे ही, उसके बाद राइट हैंड साइड ऊपर में थ्री डॉट दिखाई देगा, उसको आपको एक बार क्लिक कर लेना है। उसको जब आप क्लिक करेंगे तो वहां पर आपको स्टोरेज बूस्टर का ऑप्शन मिल जाएगा। तो स्टोरेज बूस्टर को आपको क्लिक करना है और उसके बाद आपको ऑटो डिलीट अननेसेसरी डाटा मिल जाएगा। तो किसी किसी डिवाइस में डायरेक्ट स्टोरेज के अंदर मिल जाता है ऑटो डिलीट अननेसेसरी डाटा, तो किसी किसी के मोबाइल में थ्री डॉट के अंदर रहता है ये ऑप्शन। तो अगर आपके में ऑप्शन नहीं मिल पा रहा है तो आपको डिवाइस केयर के अंदर आकर के राइट हैंड साइड में थ्री डॉट पे क्लिक करना है ऊपर वाले, और उसमें से आपको स्टोरेज बूस्टर में जाना है, उसके अंदर ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो बस दोस्तों आपका प्रॉब्लम बस इतना ही था, यही ऑटो डिलीट अननेसेसरी डाटा नहीं मिल रहा था और ये मिलते ही अगर आप ऑफ कर दिए उसके बाद आपका expansion pack कभी डिलीट नहीं होगा। बस इतना ही प्रॉब्लम था और यही इस वीडियो में बताना था मुझे। सो I hope guys video आप सभी को अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए और बेल आइकॉन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। Thank you.